आज के करीब 30-40 साल पहले जब वो ठीक से चलना शुरू नहीं हुए थे, तभी हमारे देश की एक महिला ने उनको पटक के उनके दो टुकड़े कर दिए थे।
किराए के टुकड़ों पर पलने वाला पाकिस्तान इससे ज़्यादा बड़ी सोच रख ही नहीं सकता है। उसकी सोच यही हमेशा से थी और यही हमेशा से रहेगी कि हम भारत पे परमाणु हमला कर देंगे, भारत पे आतंकी हमला कर देंगे। ये उनके जहन में फीड है कि हकीकत में स्थिति ये है कि अब उनके ये दिन आ गए हैं कि अब उनको कुछ दिन बाद अपने परमाणु बम बेच के रोटी का इंतजाम करना पड़े। तो वहाँ की सरकारों को ये मालूम है कि रोटी तो हम दे नहीं सकते हैं, तो इनको दूसरी तरीके से कैसे खुश किया जाए। तो भूखे पेट उनको दो ही चीज़ें समझ में आती हैं, एक हिंदुस्तान या कश्मीर।
इतिहास अपने आप को फिर से दोहराएगा और जो हमसे छीना गया है वो फिर से वापस आएगा।
मतलब पाकिस्तान को आप मिला लेंगे।
अवश्य एक दिन होना है और बहुत जल्दी होना है।
तो अटल बिहारी वाजपेयी जी का वो वक्तव्य याद आ रहा है कि मैंने अपने भारत को आधा ख़त्म मान लिया है, लेकिन कल दुनिया के नक्शे में पाकिस्तान रहेगा नहीं।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद। मेरा नाम अनु धीमान और आप देख रहे हैं nation talk. पाकिस्तान के पूर्व मंत्री शेख रशीद ने कहा है कि भारत के ऊपर हम इतने बम गिराएंगे कि यहाँ पर घास भी नहीं उगेगी। आज इसी टॉपिक को लेकर भारत की जनता के पास जाएंगे, देखते हैं उनका क्या कहना है। भाई आप लोगों से थोड़ा सा निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, पचास हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होने वाले हैं, आप लोग सहयोग करेंगे थोड़ा जल्दी हो जाएंगे। अब हम लोग चलते हैं जनता के पास में और लेते हैं उनकी राय। क्या नाम है सर?
अ, सूरज वर्मा नाम है मेरा।
सर, पाकिस्तान के एक पूर्व मंत्री हैं शेख रशीद, उन्होंने कहा है कि भारत के ऊपर हम इतने बम बरसाएंगे कि भारत में घास भी नहीं उगेगी, भारत खत्म हो जाएगा। इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, उनका ये जो बयान है, इसे तो मैं बहुत ही ज़्यादा हास्यास्पद समझता हूँ, क्योंकि ये फ्यूज बल्बों की झालरें भारत को, भारत पे इस तरीके के बयान दे रहे हैं, उनको शायद अपना इतिहास नहीं पता है। आज के करीब 30-40 साल पहले जब वो ठीक से चलना शुरू नहीं हुए थे, तभी हमारे देश की एक महिला ने उनको पटक के उनके दो टुकड़े कर दिए थे, और जब भी भारत ने चाहा है तब भी उनको, तब तब उनको मन भर लतियाया है। तो अगर उनको ऐसी कोई गलतफहमी है, ऐसा भी कुछ उनके दिमाग में चल रहा है, तो वो जब चाहें आ, कोशिश करके देख सक, देख सकते हैं। और मुझे ये लगता है कि ये आ, तब की बात अलग थी और ये अब इक्कीसवीं सदी का भारत है। और अब मुझे आ, मुझे ऐसा लगता है कि 24 घंटे से ज़्यादा नहीं लगेंगे पाकिस्तान को इस दुनिया के नक्शे से मिट जाने में। तो आ, मेरे ख्याल से वो आ, इस समय जो माहौल चल रहा है, मेरे हिसाब से थोड़ा हंसी मजाक कॉमेडी की ज़रूरत है। तो ऐसे लोग जोकर लोगों का रहना भी ज़रूरी है, इनके मजाक चलते रहेंगे। बाकी हिंदुस्तान की हैसियत क्या है, ताकत क्या है, ये उनके देश के जो वज़ीर हैं, प्रधानमंत्री हैं या जो उनके देश के समझदार लोग हैं, वो अच्छे से समझते हैं कि उनकी हैसियत हिंदुस्तान के सामने क्या है।
अच्छा सर, इस तरीके के बयान आपने देखा होगा कि पाकिस्तान की तरफ से कोई भी मंत्री, प्रधानमंत्री, कोई भी जनता उठ के दे देती कि हम एटम बम से भारत को उड़ा देंगे।
जी जी जी
भारत की तरफ से कभी इस तरीके के बयान नहीं दिए गए हैं, क्या आप समझते हैं इस चीज़ से?
जी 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 देखिए, मैं कह ये कहूँगा कि देखिए, जो बच्चे होते हैं, छोटे बच्चे, वो बड़ों से अनाप शनाप उल्टी सीधी बातें कर देते हैं, बड़े पलट के जो है उसको उनकी भाषा में उस तरीके से जवाब नहीं देते हैं। यही कारण है कि बच्चे बार बार और हर बार उल्टी सीधे कुछ भी अपने से बड़ों पर, क्योंकि उनको ये भरोसा रहता है कि हमारे बड़े हैं, इनसे हम कह सकते हैं, बस इतनी सी ही बात है। बाकी ये पूरी दुनिया को पता है और जितने भी पड़ोसी मुल्क हैं वो चाहे कोई भी कितने भी ताकतवर हों, आज भारत इन चीज़ों में सक्षम है क्योंकि भारत का अपना सामर्थ्य है। भारत अपनी सामर्थ्य के लिए ये किसी राजनीतिक पार्टी या किसी व्यक्ति विशेष से इसका कोई मतलब, भारत की ये अपनी सामर्थ्य है, भारतीय सेना की ये अपनी सामर्थ्य है कि वो जब जिसे चाहे जिसे चाहे मजबूती से ससम्मान उसको जवाब दे सकती है, उनको उन्हीं की भाषा में समझाया जा सकता है। लेकिन कहते क्या है कि लड़ाई बराबर वालों से करनी चाहिए, बराबर वालों से। अब ये छोटे मोटे बच्चों से लड़के, मतलब हम अपना सेल्फ रिस्पेक्ट थोड़ी ना, अपना एक स्टेटस है, भारत का एक स्टेटस है, लड़ाई होगी तो बराबर वालों से, छोटे मोटे लोगों से इनको बोलने बोलते हैं, बोलते रहने दीजिए, इससे हमारा कोई नुकसान नहीं है।
अच्छा सर, पाकिस्तान के अंदर गरीबी है, भूखमरी है, लोग वहाँ पर दवाइयों ना मिलने से परेशान है, आटा ना मिलने से परेशान है, तो भारत इन सारी समस्याओं को थोड़े समय के अंदर दूर कर सकता है अगर भारत से पाकिस्तान मदद मांगे। तो भारत से पाकिस्तान मदद ना मांग के भारत को धमका रहा है कि हम तुमको खत्म कर देंगे। इस स्ट्रेटजी पर वहाँ के नेताओं के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? कहा यह जाता है कि पाकिस्तान को आज तक जो बर्बाद किया है वहाँ के नेताओं ने किया है और आगे भी यही करेंगे।
देखिए, मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अगर मान लीजिए आपके घर में कोई छोटा बच्चा है और वो अगर दूध के लिए रो रहा है तो उसकी माँ अगर उसे दूध नहीं दे सकती है तो क्या करती है, वो उसे उठा के किसी ऊंची जगह पे बिठा देती है। तो बच्चा क्या करता है, बच्चा फिर दूध के लिए नहीं रोता है, ऊपर से उतार देने के लिए रोता है। तो पाकिस्तान वाले में उनके जो भी नेता हैं या जिम्मेदार हैं वो यही कर रहे हैं, जो वहाँ की जनता की मूलभूत ज़रूरतें हैं, रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये वो देने में असमर्थ हैं, नहीं दे सकते हैं। तो वो क्या कर रहे हैं कि वो उनको कुछ ऐसा पकड़ा दे रहे हैं कि जनता डाइवर्ट हो जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा दिनों तक तो वो जनता को डाइवर्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो मूल ज़रूरतें हैं वो मूल ज़रूरतें हैं। आज नहीं तो कल जनता को और उन लोगों को उन चीज़ों पे काम करना ही पड़ेगा। और रही बात कि अब भारत मदद करे, तो मामला ये है कि जो उनके तरीके हैं, जो उनके लक्षण हैं, उसे देख के भारत क्या, मुझे लगता है कि दुनिया का कोई देश उनकी मदद मदद के तौर पे नहीं करेगा, कुछ स्वार्थवश करेगा। और हमारा, हम लोगों का हमेशा से, हमने तो जब देश आज़ाद हुआ था तब भी छप्पन करोड़ दिए थे, तब उनके सर पे तिरपाल आई थी, तो हमने तो हमेशा उनकी मदद की है। तो बाकी कोई भी देश ऐसे ही नहीं करेगा। हमारा ऐसा कोई मानना नहीं है और ना तो हमारी ऐसी कोई सोच है हमारे देश की कि हम उनकी मदद करके उनका कुछ हथियार लें, ऐसा कुछ है नहीं। तो हम ऐसे ही क्यों मदद करेंगे?
अच्छा सर, जो वहाँ के नेता हैं, जो जनता है, जो ये समझती है कि हम भारत के ऊपर अटैक कर देंगे तो भारत ख़त्म हो जाएगा, हम बचे रहेंगे, तो इस तरीके के जो लोग धमकाने वाले लोग हैं, धमकीबाज लोग हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। <laughs> उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि आपके जो मूल ज़रूरतें, मूल मुद्दे हैं, आप लोग उन पे सोचिए। और रही बात भारत पे अटैक करने की, भारत को मिटा देने की, तो मैं एक बात कहूँगा कि अ, सूरज कितना भी तेज़ चमक ले, समंदर को नहीं सुखा सकता है। तो अपनी हैसियत को समझें, अपनी ज़रूरतों को समझें, अपनी हैसियत के हिसाब से अपनी ज़रूरतों पे काम करें ताकि उनका, उनके बच्चों का भविष्य अच्छा हो सके। भले वो पड़ोसी हैं और उनकी भारत के प्रति सोच अच्छी नहीं है, लेकिन हम लोग मानवता के नाते उनके अच्छे के लिए ऐसी बातें कह रहे, बता रहे हैं, उनके अच्छे के लिए कह रहे हैं। बाकी भारत कोई जो है गमले में उगा पेड़ नहीं है जिसे कोई भी आ ऐरा गहरा नत्थू गहरा आके जो है उखाड़ के फेंक देगा। भारत की अपनी एक हैसियत है और भारत हैसियत देख के ही लोगों को जवाब देता है, बस इसी का नतीजा है वो ऐसा बोल पा रहे हैं। तो इस पर बहुत ज़्यादा चिंता की कोई वैसी बात नहीं है, हास्यास्पद बातें हैं, हंसी की बातें हैं, इसको बस मजाक में लें और छोड़ दें।
जी धन्यवाद। अच्छा, उधर भी कुछ लोग खड़े हैं, इनसे भी पूछ लेते हैं। भाई ये बताओ, पाकिस्तान के एक नेता हैं, वो कहते हैं भारत के ऊपर इतने बम फेंकेंगे कि भारत खत्म हो जाएगा, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे एक शब्द में?
बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है।
पाकिस्तान के एक एक्स मिनिस्टर हैं जो imran khan की गवर्नमेंट में मंत्री थे, शेख रशीद, उन्होंने कहा है कि हम भारत में इतने बम मारेंगे कि यहाँ पर घास भी नहीं उगेगी, मतलब पूरे भारत को ख़त्म करने के लिए वो बोल रहे हैं, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, ये बहुत सोचनीय विषय है कि वो ऐसा बोल भी कैसे पा रहे हैं, ये भी सोचना है, क्योंकि भारत से ही पैदा हुआ है पाकिस्तान, ये सब जानते हैं, जग जाहिर है, मजहब के नाम पे बंटवारा क्या एक्स एंड वाई, जो भी आज की जो विशेष परिस्थितियां हैं उसमें ये कहना असंभव नहीं है कि वो कर भी सकता है, क्योंकि वो लोग जाहिल लोग हैं। आपने देखा अभी उन जाहिलों को कि वो लोग ना पढ़ाई का स्तर कोई मेंटेन कर रहे हैं, कुछ नहीं, उनकी अर्थव्यवस्था पूरी चौपट हो गई। और यही नहीं, फिलहाल दो तीन देशों का यही हाल हो रहा है। आप सीरिया ले लीजिए, यमन ले लीजिए, आए दिन मस्जिदों में शिया सुन्नी के वहाँ बम विस्फोट कर दे रहा है। तो वो लोग जाहिल लोग हैं, उनके बारे में बहुत सीरियसली सोचने की ज़रूरत है। और अब एक स्वर में संपूर्ण विपक्ष को और पक्ष को एक साथ होकर सच्चे भारतीय होने का प्रमाण देना चाहिए और पाकिस्तान के ऊपर ज़रूर से ज़रूर स्ट्राइक करनी चाहिए।
अच्छा, आप कह रहे हो कि हमला कर देना चाहिए?
नहीं, सिखाने के लिए दो चार दो चार थप्पड़ भी मार सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
आप क्या कहेंगे सर?
जिसके पास खाने के लिए रोटी नहीं वो हमला क्या करेगा?
जय श्री।
नहीं, हमला कर नहीं रहे, लेकिन गीदड़ भपकी हमेशा आती रहती है, जैसे कि उनके म...
हमारे ऊपर कोई फर्क नहीं आता है, ठीक है। जिसके पास खाने की रोटी ना उसके पास औकात नहीं है।
आप क्या कहना?
मुझे तो अटल बिहारी वाजपेयी जी का वो वक्तव्य याद आ रहा है कि मैंने अपने भारत को आधा खत्म मान लिया है, लेकिन कल दुनिया के नक्शे में पाकिस्तान रहेगा नहीं, ये मैंने मान लिया। ये ये वक्तव्य याद आ रहा माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का।
अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि भारत आधा खत्म हो गया लेकिन पाकिस्तान पूरा खत्म हो जाएगा।
मान लिया, मैंने मान लिया, खत्म नहीं होगा, मैंने मान लिया, उनके उनके कथनानुसार मैंने मान लिया, लेकिन कल दुनिया के नक्शे में पाकिस्तान नहीं रहेगा, ये वक्तव्य मुझे याद आ रहा है।
अच्छा सर, एक चीज़ बताइए कि जब भारत के पास भी परमाणु बम है, लेकिन भारत की तरफ से कभी भी जो है इस तरीके के थ्रेट नहीं दिए जाते हैं, मतलब उनको धमकी नहीं दी जाती। पाकिस्तान का जो भी उठता है कहता है हमारे पास एटम बम है, हम भारत को उड़ा देंगे, क्यों?
इसका सीधा सा जवाब है कि पैसे से आप सभ्यता खरीद सकते हैं, संस्कार नहीं खरीद सकते। तो ये संस्कार हैं, भारत की जो भूमि है वो सनातनी वीरों की है, हमारी जो संस्कार है हमारे ब्लड में है, तो हम लोग कभी ऐसा कोई काम करते नहीं। सर्व धर्म संभावना का हमारा विचारधारा है हमारी, है ना। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे भवन्तु निरामया के हम लोग पालन करने वाले हैं, तो हम लोग ऐसा कभी सोच भी नहीं सकते।
क्या सुनिए, आप ये कह रहे हो पाकिस्तान के लोग तो कहते हैं कि पाकिस्तान दुनिया का सबसे शांतिप्रिय देश है, भले वहाँ मस्जिद में बम ब्लास्ट होते हैं लेकिन कहते हैं वो हम बहुत शांतिप्रिय देश हैं, इस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं देखिए, मेन चीज़ तो है, अभी आप देखिए बाटला हाउस के लोगों को भी लोग शहीद का दर्जा देने के लिए मरे जा रहे हैं शुद्ध शब्दों में। तो जो जाहिल लोग हैं उनसे क्या आप उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन अब इसका मतलब ये भी नहीं कि हम लोग भी वैसे ही हो जाएं। हम लोगों में अपने ब्लड में जो सनातनी रक्त है, जो हमारी हमारे परवरिश है,
सनातनी की बात नहीं, जो भारत के लोग हैं शिक्षित हैं, वो चाहे सनातनी हो चाहे जिस भी कैटेगरी से हो, लेकिन
तो सनातनी तो सभी है ना, सभी भारतीय सनातनी है, चाहे वो अपना मुस्लिम हो, लेकिन वो सनातनी है।
भाई भारतीय तो सनातनी है। मैं मैं इसका जवाब देता हूँ। मैं बहुत छोटा सा था तो मेरी मम्मी ना पूजा करती रहती थी। हमारे वहाँ भगवान बड़े सस्ते होते हैं। बीस पच्चीस रुपए की किताब में लिखा था बृहस्पतिवार के व्रत का था कि जब जब धरती पे मानवों पे अत्याचार हुआ, it means कि सभी मानव जो है वो सनातनी है, हमें उसमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें कहीं से कोई क्लासिफिकेशन करने की जरूरत नहीं। ये संविधान जो है ये आज अभी बना, ठीक है, हम लोगों ने उसको स्वीकार किया। क्या इससे पहले भारत नहीं था क्या? और अब की जो जनरेशन आ रही है उसने उसने क्या पढ़ा है कि वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी। अब बताइए, वो पढ़ के हम खुद ही एक में एक नंबर पाए हैं। लड़कों बाईजूस की का, काफ़ी सारी किताबें हैं, उसमें पूरी हिस्ट्री चेंज की जा रही है, उस रिगार्डिंग कोई नहीं बोला। तो ये तो अनवरत रूप से ऐसे बस डिस्ट्रॉय होता रहेगा। अब आवश्यकता है हम सब लोगों को एक स्वर में साथ आने की, जिससे कि एक अच्छी विचारधारा का हम लोग प्रवाह कर सकें।
अच्छा, क्या आप मानते हैं कि पाकिस्तान एक शांति प्रिय देश है?
अरे ये ये मानने वाली बात है। हाँ बिल्कुल, अगर उनके वक्तव्य में ये कह रहे हैं तो वो अपना माने, कोई नहीं मानता है, विश्व समाज नहीं मानता है, सीधी बात।
अच्छा सर, आप भी आ जाइए थोड़ा सा। क्या नाम है सर?
आदित्य प्रताप सिंह।
सर, पाकिस्तान के एक मंत्री हैं, मतलब पूर्व मंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि हम भारत में इतने बम छोड़ेंगे कि वहाँ पर घास भी नहीं उगेगी, मतलब घास भी नहीं रह जाएगी। इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, पाकिस्तान अब विश्व में सबसे पिछड़े देशों में आता है। अब उनके पास कुछ बचा नहीं है, उनके पास अब दो चार मुद्दे बचे हैं। कश्मीर अपनी जनता को बरगलाने के लिए हम परमाणु बम मारेंगे। उनकी हकीकत में स्थिति ये है कि अब उनके ये दिन आ गए हैं कि अब उनको कुछ दिन बाद अपने परमाणु बम बेच के रोटी का इंतज़ाम करना पड़ेगा।
अब उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, उनके पास कोई विकास की विचारधारा नहीं है। आज विश्व स्तर पर वो किसी भी देश के साथ अपना कंपटीशन नहीं कर सकते हैं। वो आईएमएफ के भीख के सहारे आज जो है आश्रित हैं। उनके पास अपनी रोटी का इंतज़ाम करने के भी पैसे नहीं हैं।
अच्छा, जैसे कि सर आपने बताया कि इतनी सारी दिक्कतें हैं तो वहाँ के जो नेता है वो भारत को ख़त्म करने में ज़्यादा अपना ध्यान लगा रहे हैं, जबकि पाकिस्तान को उनको तरक्की में ध्यान लगाना चाहिए।
देखिए, उस देश को जब से आज़ादी मिली है, जब से उस देश का निर्माण हुआ है, वहाँ पे सिर्फ कट्टरता ही फैलाई गई है। एक धर्म के नाम पर, एक मजहब के नाम पे कट्टरता ही फैलाई गई है और वहाँ के लोग भी उसी में खुश हैं। तो वहाँ की सरकारों को ये मालूम है कि रोटी तो हम दे नहीं सकते हैं, तो इनको दूसरी तरीके से कैसे खुश किया जाए। तो भूखे पेट उनको दो ही चीज़ें समझ में आती हैं, एक हिंदुस्तान या कश्मीर। तो उसका एक ही उनके पास बरगलाने के उनके पास दो ही मुद्दे हैं। तो कभी कहते हैं हम परमाणु बम मारेंगे। हकीकत में आज भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और आने वाले दिनों में भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगी और भारत एक विकसित राष्ट्र बनने जा रहा है। तो मुझे लगता है भारत के लोगों को या भारत की जनता को ये चिंता करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जितना बड़ा पाकिस्तान है उससे बड़ा तो सिर्फ यूपी है। आज यदि आप आबादी की बात पे करिए या आप जीडीपी की बात करिए तो आज सिर्फ यूपी आपके पाकिस्तान से ज़्यादा है। तो हमें ये सब चीज़ें सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाथी चलता रहता है, कुत्ते भौंकते रहते हैं।
अच्छा सर, एक चीज़ बताइए, आज जब वहाँ पर इतनी सारी दिक्कतें हैं, भारत का बहुत सारा सामान है जो पहले दुबई जाता है फिर पाकिस्तान आता है, आज के समय में संकट में पाकिस्तान है, वहाँ के जो छोटे छोटे लोग हैं उनको खाना नहीं नसीब हो रहा है, तो उनको भारत से मदद मांगनी चाहिए या धमकी देनी चाहिए, इस पर क्या कहेंगे सर?
नहीं, अब मदद मांगनी चाहिए, लेकिन जब वो लोग खुद ही जीवित नहीं रहना चाहते तो आप क्या करेंगे?
देखिए, उनके जहन में इतनी कट्टरता भर दी गई है कि उनको ये चीज़ समझ में ही नहीं आती है कि भाईचारा क्या होता है या विश्व स्तर पर हम एक समुदाय के रूप में या एक आम नागरिक के रूप में कैसे अपने देश को विश्व में जो है बढ़ाएं। उनको ये सब नहीं आता है। उनको बचपन से लेके और अंत तक सिर्फ कट्टरता ही पढ़ाई जाती है कि कैसे भारत में जो है उपद्रव फैलाएं, कैसे फिर से दंगे करवाएं, कैसे फिर से आतंकी जो है विस्फोट करवाएं। तो ये उनकी एक समझ से परे है कि आज हम विश्व से कैसे सहयोग लें और कैसे सहयोग दें। उनको सिर्फ भीख मांगनी आती है। किराए के टुकड़ों पर पलने वाला पाकिस्तान इससे ज़्यादा बड़ी सोच रख ही नहीं सकता है। उसकी सोच यही हमेशा से थी और यही हमेशा से रहेगी कि हम भारत पे परमाणु हमला कर देंगे, भारत पे आतंकी हमला कर देंगे। ये उनके जहन में फीड है, यही उनकी शिक्षा है, यही उनके संस्कार हैं। भारत को इसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं। आज भारत विकसित देशों की श्रृंखला में खड़ा हुआ है। आज हम विकसित नहीं, विकासशील देश हैं, फिर भी हमारी बराबरी विकसित देशों से की जा रही है। तो ये भारत की उपलब्धि है।
जी सर। अच्छा सर, एक चीज़ बताइए कि जैसे भारत की तरफ से कभी इस तरीके के बयान नहीं जाते हैं कि हम पाकिस्तान के ऊपर हमला कर देंगे, हम परमाणु बम छोड़ देंगे। भाई परमाणु बम तो हमारे पास भी है, है ना, उनके पास है तो हमारे पास भी है, और हम उनसे ज़्यादा शक्तिशाली हैं, लेकिन हमारी तरफ से कोई धमकी क्यों नहीं जाती कभी?
देखिए, भारत एक विकसित देश है। भारत और तरक्की पे सोचता है, विकास पर सोचता है, अपने देश के जो युवा हैं उनको कैसे रोजगार दिया जाए, कैसे विश्व में तरक्की के सहयोग किया जाए, भारत इस पे सोचता है। भारत को इन सब चीज़ों पे सोचने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमारे संस्कार नहीं है, भारतीय संस्कार नहीं है, हम किसी का बुरा नहीं सोचते हैं। आज भारत के ऊपर कई छोटे देश आश्रित हैं जिनके पास अपनी खुद की सेना नहीं, भारत उनको सेना देता है। और भारत का इतिहास ये हज़ारों सालों से रहा है कि हमने कभी भी किसी देश पर हमला नहीं किया। अगर किसी देश की मदद की तो हमारी सेनाएं उनकी मदद करके वापस अपने देश आ गई। हमने किसी का एक इंच ज़मीन भी कभी कब्जा नहीं की। ये हमारे संस्कार हैं, इसीलिए हम कभी ऐसी बचकानी बातें नहीं करते हैं। और आप ये खुद भी जानते हैं कि जो फलदार वृक्ष होता है वो हमेशा झुका रहता है, तो भारत एक फलदार वृक्ष है, और जो सूखा वृक्ष होता है वो हमेशा तना रहता है और अंततः वो टूट के गिर ही जाता है। और आज पाकिस्तान पूरी तरीके से गिर चुका है। आज वहाँ के आप यूट्यूब चैनल्स पे देखेंगे, वहाँ के मीडिया चैनल्स पर देखेंगे तो वहाँ की जनता मांग करती है कि हमें मोदी जैसा प्रधानमंत्री मिला होता तो हमारा देश आज कहाँ होता। तो वहाँ के जो मंत्री हैं उनको भी मालूम कि हमारे पास मुद्दे तो कोई है नहीं, हमको बस बरगलाना है बस कि जनता किसी तरह खुश रहे, क्योंकि रोटी देने की उनकी औकात नहीं बची है। तो और क्या दे सकते हैं जनता को, वही कट्टरता दे सकते हैं जिसपे उन्होंने अपने देश को पाला है।
अच्छा सर, एक चीज़ बताइए, इधर से भी बहुत सारे पॉलिटिशियन पाकिस्तान का फ़ायदा उठाते हैं, बयान देकर उठाते हैं, कहीं वही स्टंट तो नहीं अपना रहे हैं पाकिस्तान के लोग कि उधर से भी भारत के खिलाफ बोलो जो है लोगों का सपोर्ट लो?
ये आप सही कह रहे हैं। देखिए, वहाँ जो कट्टरता है उस पर लोग इतना रम चुके हैं कि वो जानते हैं कि अपने देश के लोगों को हम सिर्फ कट्टरता पे ही खुश कर सकते हैं। और उनके पास क्या है, ना उनके पास बिजली है, ना पानी है, ना चिकित्सा सेवाएं हैं, उनके पास क्या है। अभी आप याद करिए, हाल के दिनों में अभी बाढ़ आई हुई थी पाकिस्तान में, हज़ार लोग मर गए थे, सोचिए बाढ़ से। तो इससे आप जान लीजिए कि उनका प्रबंधन तंत्र कितना कमज़ोर है। और अभी आप देख रहे हैं कि तुर्की में भूकंप आया, भारत की एनडीआरएफ की टीमें गई, हमने वहाँ पे बचाव प्रणाली चालू की और हमने कितने लोगों की जान बचाई। तो आप इससे सोच सकते हैं कि हम कितने सक्षम हैं और वो कितने ही निर्बल हैं।
अच्छा एक चीज़ बताइए, जब भारत और पाकिस्तान की इस तरह की सिचुएशन आएगी तो आप क्या कंडीशन देखते हैं?
नहीं, भारत के साथ ऐसी कभी कंडीशन आएगी नहीं। उनको भी मालूम है कि उनकी औकात क्या है, वो सिर्फ बरगला कर सकते हैं। और पाकिस्तान का इतिहास रहा है हमेशा पीठ के पीछे छुरा भोंकना। आपने देखा कैसे जो है ताज होटल पे हमला हुआ, कैसे हमारे देश में और उरई का अटैक हुआ, इतने सारे पुलवामा में अटैक हुए। उनकी यही औकात है, वो हमेशा पीठ के पीछे से वार कर सकते हैं। लेकिन अब वो दिन भी लद गए हैं। अब भारत में मोदी सरकार है, हर एक वार का घुस के जवाब देगी। और आपने देखा भी है कि अभी भारत ने पाकिस्तान के अंदर घुस के सर्जिकल स्ट्राइक की है, तो ये पाकिस्तान कभी सपने में भी नहीं सोच सकता है। अभी हमारे अभिनंदन को पाकिस्तान को छोड़ने आया था। ये भारत की मजबूती है, उनकी औकात
वो वो तो कहते हैं कि हमने पीस के लिए छोड़ा था, हमने शांति के लिए छोड़ा था। जैसे
देखिए, वो अपनी औकात जानते हैं और वो बस ये है कि कट्टरता उन पर इतनी हावी है कि वो चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। इसलिए वो अपने मन को पालने के लिए ख्याल अच्छा है कि हम कट्टर पर, बाकी विश्व जानता है। और ओसामा बिन लादेन कहाँ से पकड़ा गया था ये पूरा विश्व जानता है, तो पाकिस्तान को बताने की ज़रूरत नहीं है।
और आज जो पाकिस्तान की स्थिति है, वो पाकिस्तान के मंत्री आए दिन खुद ही कहते हैं कि हम किसी देश यदि जाते हैं तो वहाँ के नेता सोचते हैं कि आ गया फिर से भीख मांगने के लिए, तो हमें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है इस पर।
ये बात। आप क्या कहेंगे सर, भारत और पाकिस्तान का अगर युद्ध होता है तो उस कंडीशन में भारत की क्या स्थिति रहेगी और पाकिस्तान की क्या स्थिति रहेगी?
किस बात पे? देखिए, इतिहास अपने आप को फिर से दोहराएगा और जो हमसे छीना गया है वो फिर से वापस आएगा।
मतलब पाकिस्तान को आप मिला लेंगे?
अवश्य एक दिन होना है और बहुत जल्दी होना है।
नहीं, पाकिस्तान को हमको मिलाने
भाई पाकिस्तान को मिला के क्या हमें उनको फ्री का खाना खिलाना है क्या?
नहीं नहीं नहीं, पाकिस्तान को हमको मिलाने की ज़रूरत नहीं, उनकी आवाम खुद ही कह रही है कि भारत हमको अपने साथ मिला दे, कम से कम दो रोटी तो देगी। उनकी आवाम जानती है कि हमारी सरकारें सिर्फ निकम्मेपन के अलावा कुछ नहीं जानती हैं और ये हमको कुछ दे नहीं सकती।
भाई वो तो कहते हैं कि भारत बहुत गरीब है, यहाँ फुटपाथ पर लोग सोते हैं, यहाँ खाना नहीं मिलता है, भूखों लोग मर जाते हैं, वो लोग तो ये कहते हैं।
अभी टाटा ग्रुप द्वारा एक समझौता किया गया है बोइंग से, वो विश्व के कुछ सबसे बड़े समझौतों में आता है।
प्लेन चार सौ सत्तर।
जी जी, आप इससे जान लीजिए कि भारत की स्थिति क्या है। ठीक है, आज विश्व के बड़े देश हमसे मदद मांगते हैं और हमारे लिए गर्व की बात है कि हम दूसरे देशों में हमारी एनडीआरएफ की टीम हो गई या अन्य टीमें हो गई जो जाकर मदद देती हैं, तो ये भारत का आज स्तर है।
अच्छा सर, अच्छा सर एक चीज़ बताइए, जो मंत्री थे या वहाँ की जो जनता है अपने दिमाग में अंदर रखती है कि हमारे पास एटम बम है, हम भारत के ऊपर छोड़ देंगे, ख़त्म कर देंगे, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, वो लोग अनपढ़ हैं, वहाँ पे ना शिक्षा है, ना स्वास्थ्य है, ना कोई चीज़ें हैं, तो उन्होंने इससे ज़्यादा कुछ देखा ही नहीं है। ठीक है, तो जब उन्होंने पढ़ा ही नहीं, जब उनको जानकारी ही नहीं, तो वो क्या बोलेंगे? यही तो बोलेंगे। जब उनको विश्व स्तर की जानकारी ही नहीं कि आज विश्व कितना आगे बढ़ रहा है या भारत आज कितनी ऊंचाई पर है, आज भी वो सैंतालीस की सोच के साथ जी रहे हैं, तो उसमें उनकी गलती नहीं, उनकी शिक्षा, उनके संस्कार की ही गलती है।
आप क्या कहेंगे?
इस बात में मैं एक चीज़ जोड़ना चाहूँगा कि अभी अपना जो जब से अपनी भारत भाजपा की सरकार आई है, उसने एक काम बहुत अच्छा किया, जो अपना डिफेंस सेक्टर है उसको बहुत ही ज़्यादा मजबूत किया है और पूरे विश्व में आज हमारी एक पहचान है। हम दूसरे देशों को सप्लाई भी कर रहे हैं। तो जो डिफेंस सिस्टम है हमारा, जैसे एस फोर हंड्रेड लिया हमने, तो वो गीदड़ भपकी देते रहे, उससे हम लोगों के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। बस वही मैं फिर से कहूँगा कि एक दो थप्पड़ मारने आवश्यक है, वो बहुत ज़रूरी है।
धन्यवाद। दोस्तों आप लोगों ने देखी जनता की राय। यहाँ के जो लोग हैं उनका ये मानना है कि जो वहाँ के लोग इस तरह के बयान देते हैं वो सिर्फ कॉमेडी करते हैं, उनको सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान के नेता हो चाहे वहाँ के लोग हों, उनको अपने देश के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। इस समय जो वहाँ पर महंगाई है, इसके अलावा खाने की चीज़ें नहीं हैं, उनके ऊपर फोकस करना चाहिए, लड़ाई झगड़े में नहीं पड़ना चाहिए। मेरा भी यही मानना है। हम आपसे मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे हमारी आपकी मुलाकात जल्दी जल्दी होती रहे। जय हिंद, जय भारत।